Hey everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब अच्छे होंगे फ्रेंड्स और फेस्टिव सीज़न को एंजॉय करेंगे। फेस्टिव सीज़न के आते ही हम लोग लग जाते हैं शॉपिंग करने में, अपने लिए कपड़े, शूज़ और जो भी मेकअप का सामान होता है वो सारा का सारा हम परचेज़ करने में लग जाते हैं। उसी को ध्यान में रखते हुए मैंने भी कुछ चीज़ें शॉपिंग करके ए, मतलब अपना टेस्ट किया है। रिव्यू जो आया मेरे सामने वो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तरीके से लिंक आते होंगे, आपके भी फ़ोन स्क्रीन पे आते हैं। मुझे तो एक लिंक आता था, ए, मतलब पेज आ जाता था वन रुपीज़ में my glamm की थ्री लिपस्टिक्स या टू लिपस्टिक का कॉम्बो इस तरीके से आता था। अब क्या होता था, जब मैं उस लिंक पे जाती थी तो एक रुपये में बताते थे, लेकिन होता क्या है कि जब ख़रीदने की बारी आती है तो वो जो डिलीवरी चार्ज होता है वो बहुत ज़्यादा ले लेते हैं। सॉरी, मुझे ना बहुत ज़्यादा तेज़ नींद आ रही है, रात के दो बज रहे हैं और मैं दो बजे वीडियो शूट कर रही हूँ, मेरी आंखें झपक रही है, सॉरी। इसी तरीके का जो लिंक आते थे, लिंक में मैं आ, मैंने ये दो लिपस्टिक परचेज़ की थी। इसमें क्या होता है कि डिलीवरी चार्ज होता है या हंड्रेड रुपीज़ होता है या वन नाइन्टी एट रुपीज़ होता है, इस तरीके से डिलीवरी चार्ज आपके लगते हैं, बाकी आपको लिपस्टिक मिल जाती है। अब उसी तरीके से मेरे पास ये टू लिपस्टिक्स का कॉम्बो था, ऑफ़र में आया था, वो ही मैंने लिया। एक रुपये का प्राइस था, साथ में मुझे डिलीवरी चार्ज पे करना पड़ा और उस डिलीवरी चार्ज के साथ में ये मुझे दो लिपस्टिक्स मिल गई हैं। दोनों ही लिपस्टिक मैंने यूज़ की हैं, कैसी हैं कैसी नहीं वो सब मैं आपके साथ बताऊंगी। तो फर्स्ट वन जो मैंने अभी यूज़ की हुई है और नहीं कुछ ना मैंने इसके साथ वीडियो शूट किया है, लगभग चार से पाँच घंटे हो चुके हैं मुझे इसको यूज़ वेयर किए हुए और अभी तक तो ऐसा ऐसी की ऐसी ही है, अभी तक हटी नहीं है। हाँ, क्योंकि मैंने अभी तक कुछ खाया पिया भी नहीं है तो इस वजह से भी नहीं हटी होगी, बट चार पाँच घंटे आराम से चल गई है। विंटर सीज़न आ गया है तो liquid lipstick जो होती हैं वो लिप्स को ड्राई करती है, तो उससे पहले आपको कोई लिप बाम अच्छा सा यूज़ करना पड़ेगा या वैसलीन यूज़ करिए, जो भी आपको यूज़ करना अच्छा लगता हो लिप्स पर वो यूज़ करिए, बोरोलिन, वैसलीन, लिप बाम कुछ भी यूज़ करिए और उसके बाद ही इस liquid lipstick को अप्लाई करिए। इसी ब्रांड की नहीं, कोई भी liquid lipstick अगर आप लगाते हैं तो वो आप पहले लिप बाम यूज़ करने के बाद ही उसे लगाएं ताकि आपके लिप्स जो हैं वो मॉइस्चराइज रहें, ड्राई बिल्कुल भी ना हो। तो फर्स्ट liquid lipstick की जो बात कर रही थी वो थी my glamm की liquid matte lipstick. Three M L product है। प्रोडक्ट का जो प्राइस है वो है थ्री नाइन्टी फाइव रुपीज़, लेकिन मुझे मिला सिर्फ वन रुपीज़ में, प्लस डिलीवरी चार्ज जो मैंने दिए वो। L M zero eight slow fade इसका शेड है। शेड बहुत ही खूबसूरत है, गर्ल्स से लेकर लेडीज़ तक के लिए अच्छा है। फेस्टिव सीज़न को ध्यान में रखते हुए मंगाया है, इसलिए थोड़ा डार्क शेड्स परचेज़ किए हैं मैंने। इस तरीके का ये शेड आपको देखने को मिल जाएगा।
बाहर से तो देखने में थोड़ा मूविश पिंक जैसा लग रहा था, बट वैसा नहीं है। ये डार्क डार्क बेरी होता है ना, बेरी कलर है, जैसे चेरी वगैरह का कलर होता है, उस तरीके का कलर है। मैं आपको स्वैच करके दिखा देती हूँ इस पर। ये देखिए, बहुत ही खूबसूरत सा कलर है ये। और देखिए ना, एक स्वाइप में ही बहुत अच्छा कलर दे देता है ये। वो तो मैंने इसको थोड़ा सा डार्क करने के लिए आपको दिखाया है, ताकि थोड़ा सा वाइट रहेगा तो आपको बहुत अच्छे से समझ आएगा। इस तरीके का ये कलर है, मुझे तो बहुत खूबसूरत लगा। चार से पाँच घंटे हो चुके हैं मुझे इसको यूज़ किए हुए और अभी तक ये फेड नहीं हुआ है। अपने नाम के हिसाब से चल रहा है, स्लो फेड। बात करते हैं इसके एप्लीकेटर की, तो एप्लीकेटर का जो लेंथ है ना वो मुझे थोड़ा सा ज़्यादा बड़ा लग रहा है, क्योंकि अभी तक की मैंने जितनी भी लिपस्टिक्स यूज़ की है ना, उसका जो एप्लीकेटर होता है वो थोड़ा सा कम हाइट जो होती है वो कम होती है इसकी, बट इन एप्लीकेटर्स की थोड़ी हाइट ज़्यादा है, जिसकी वजह से अप्लाई करने में हल्का सा मुझे लगता है थोड़ा अनकंफर्टेबल सा। बट अगर आपको आ, ऐसा कुछ दिक्कत नहीं है तो आप इसको बेझिझक परचेज़ करिए। अच्छी लिपस्टिक्स हैं, अच्छे शेड्स हैं, काफ़ी लंबे टाइम तक चलेंगी, सात से आठ घंटा तो आराम से चलेंगी। तो ये तो मुझे बहुत खूबसूरत लगा। फर्स्ट शेड ये था मेरा और सेकंड शेड है मेरा ये वाला। <clears throat> ये है L M thirty six kitten fish. ये भी बहुत रेफरेंस में बार बार आ रहा था तो मैंने किटन फ़िश भी ट्राई किया। थोड़ा डार्क कलर है तो अच्छा लगता है त्योहारों पर। अभी फिर वेडिंग सीज़न भी स्टार्ट हो जाएगा तो उसके अकॉर्डिंग भी बहुत अच्छा लगेगा। अगर आप न्यू ब्राइडल हैं तो ले सकती हैं, आप टीनेजर हैं तो भी ले सकते हैं। फेस्टिव सीज़न है तो फेस्टिव सीज़न में सारे कलर्स चलते हैं। इस तरीके का ये डार्क प्लम जो होता है उस तरीके का शेड है, बहुत खूबसूरत सा शेड है। ये देखिए, अब आप कहेंगे कि दोनों एक जैसे शेड है, नहीं, बिल्कुल भी नहीं है दोनों एक जैसे शेड। ये जो है ये बेरी कलर में है और ये जो है डार्क वाइन सा कलर है। ये दोनों ही कलर बिल्कुल अलग-अलग कलर हैं और बहुत ही खूबसूरत से कलर लगे, मुझे तो दोनों बहुत पसंद आए। अगर आप इसमें दूसरे कलर्स लेना चाहते हैं तो बहुत सारी वैरायटी है, आप दूसरे कलर्स इसमें परचेज़ कर सकती हैं। ड्राई होती है तो मैंने बताया कि बाम को यूज़ करिए और उसके ऊपर liquid lipstick को अप्लाई करिए तो बहुत ज़्यादा देर तक चलेगी और आपके लिप्स भी ड्राई नहीं होंगे, बार बार रीअप्लाई की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। तो इस तरीके का शेड है, मैं इसको अप्लाई करके दिखा देती हूँ।
तो फ्रेंड्स अब देख सकते हैं आप ड्राई होने के बाद दोनों ही कलर में डिफरेंस पता चल रहा हो आप होगा आपको। ये एल एम थर्टी सिक्स है किटन फ़िश और ये है L M zero eight so slow fade. देख सकते हैं दोनों ही कलर अलग हैं, ये बेरी कलर है और ये प्लम कलर है, वाइन कलर जो होता है वो है और ये बेरीज, ब्लूबेरीज होती है ना, उस टाइप का कलर है ये। तो बहुत ही खूबसूरत सा कलर है। दोनों ही कलर फेस्टिव सीज़न को ध्यान में रखते हुए लिए हैं। आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। Bye bye.